हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आपका हमारे यूट्यूब चैनल Studyland पर स्वागत है। दोस्तों, आज हम डिस्कस करने वाले हैं हरियाणा पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे। इससे पहले हम भारतीय पंचायती राज व्यवस्था को डिस्कस कर चुके हैं, तो ये हमारा इसी सीरीज़ में part -2 है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, जैसे कि हम पहले पढ़ चुके हैं कि भारत में पंचायती राज व्यवस्था तिहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे के तहत लाई गई थी। यह संविधान संशोधन लागू कब हुआ था दोस्तों? चौबीस अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को तिहत्तरवां संविधान संशोधन लागू हुआ था, जिसको बाद में ग्यारहवीं अनुसूची में रखा गया, यानी कि हमारी पंचायती राज व्यवस्था ग्यारहवीं अनुसूची में रखी गई है, जिसमें दोस्तों टोटल उनतीस विषय हैं। दोस्तों, ये एक और फैक्ट आपने याद रखना है कि हमारा पंचायती राज व्यवस्था राज्य सूची का विषय है, जो हमारी तीन सूचियां हैं, यानी केंद्र सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची, तो इनमें से यह राज्य सूची का विषय है। दोस्तों, अब बात करते हैं हरियाणा पंचायती राज अधिनियम ये लागू कब हुआ था? बाईस अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे में यह लागू हुआ था, जिसमें दोस्तों टोटल पाँच भाग हैं और इक्कीस अध्याय हैं और दो सौ अस्सी धाराएं शामिल हैं, यानी कि इक्कीस चैप्टर हैं और दो सौ अस्सी आर्टिकल हैं। तो हम डिस्कस करने वाले हैं अभी अध्याय के बारे में। पहले अध्याय में ग्राम पंचायत का यानी पंचायती राज अधिनियम का परिचय दिया हुआ है, यहाँ पर इसका इंट्रोडक्शन के बारे में बताया हुआ है। अध्याय दो में प्रोविजंस के बारे में बताया हुआ है, यानी कि तीनों स्तर जो ग्राम पंचायत, पंचायत समिति, जिला परिषद, इनके प्रोविजंस के बारे में बताया हुआ है। तीसरा अध्याय दोस्तों सभा क्षेत्र के बारे में तीसरे अध्याय में बताया हुआ है। वहीं पर चौथे अध्याय में ग्राम पंचायतों की ड्यूटीज़ और फंक्शन के बारे में बताया हुआ है। पांचवें अध्याय में दोस्तों ग्राम पंचायत के वित्त और कर यानी कि फाइनेंस और टैक्सेस के बारे में पांचवें अध्याय में दिया हुआ है। वहीं पर छठे अध्याय में ग्राम पंचायत के नियंत्रण के बारे में बताया हुआ है। आगे है अध्याय सात में पंचायत समिति की बारे में बताया हुआ है। आपने याद रखना है कि पं-, ग्राम पंचायतों के बारे में अध्याय कौन कौन से हैं, अध्याय चार, पाँच और छः, और सातवें अध्याय में पंचायत समिति के बारे में बताया हुआ है। वहीं पर आठवें अध्याय में पंचायत समिति के बिजनेस के बारे में, नौवें अध्याय में पंचायत समिति के नौकर के बारे में, दसवें अध्याय में पंचायत समिति के कार्य यानी फंक्शंस के बारे में, ग्यारहवें अध्याय में पंचायत समिति के वित्त और कर के बारे में। कंफ्यूज मत होना दोस्तों, अध्याय पाँच में ग्राम पंचायत के वित्त और कर के बारे में है और वहीं पर अध्याय ग्यारह में पंचायत समिति के वित्त और कर के बारे में है। आगे बढ़ते हैं, बारहवें अध्याय में पंचायत समिति का नियंत्रण है। तेरहवें अध्याय में, अब तेरहवें अध्याय से दोस्तों जिला परिषद स्टार्ट होता है, तो तेरहवें अध्याय में जिला परिषद के बारे में बताया हुआ है। वहीं पे चौदहवें अध्याय में जिला परिषद की कार्यप्रणाली और बिजनेस के बारे में बताया हुआ है। पंद्रहवें अध्याय में जिला परिषद के नौकर के बारे में, सोलहवें अध्याय में जिला परिषद के कार्य के बारे में, सत्रहवें अध्याय में जिला परिषद के वित्त और कर के बारे में, अठारहवें अध्याय में जिला परिषद के नियंत्रण के बारे में बताया हुआ है। उन्नीसवें अध्याय में चुनाव और डिस्प्यूट के बारे में यानी इलेक्शंस और उससे जुड़े जितने भी डिस्प्यूट होंगे वो चैप्टर उन्नीस में दिए हुए हैं। उसके बाद अध्याय बीस में प्रोविजंस ऑफ इलेक्शंस यानी इलेक्शंस के प्रोविजंस के बारे में बताया हुआ है। और लास्ट आपका अध्याय इक्कीस, उसमें विविध यानी मिसलेनियस के बारे में बताया हुआ है। बाकी जितना भी आपके टॉपिक्स बच गए वो अध्याय इक्कीस में दिए हुए हैं।
अब बात करते हैं दोस्तों टोटल 280 धाराएं यानी टोटल 280 आर्टिकल हैं हरियाणा पंचायती राज अधिनियम में। लेकिन हम दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट ही पढ़ने वाले हैं, जैसे कि सबसे पहला आर्टिकल फर्स्ट में दोस्तों प्रारंभिक यानी इंट्रोडक्शन दिया हुआ है। आर्टिकल दो में परिभाषा यानी डेफिनेशंस दी हुई हैं। आर्टिकल तीन में तीनों स्तरों के ड्यूरेशन के बारे में बताया हुआ है। आर्टिकल चार में शपथ यानी ओथ के बारे में है। यहीं पे आर्टिकल पाँच में त्याग पत्र यानी रेजिग्नेशन के बारे में बताया हुआ है और रेजिग्नेशन के बाद आर्टिकल छः में रिक्त पदों की भर्ती के बारे में बताया हुआ है। आर्टिकल सात में सभा क्षेत्र का कार्य यानी कि जहाँ पर भी मिनिमम 500 या 500 से अधिक व्यक्ति होंगे वहाँ पर ग्राम सभा बनाई जा सकती है। नेक्स्ट है आर्टिकल आठ, उसमें ग्राम पंचायत का गठन यानी जो ग्राम पंचायत होगी उसमें एक सरपंच होगा और उसमें पंचों की संख्या छः से लेकर बीस के बीच में होंगी दोस्तों। आर्टिकल नौ में ग्राम पंचायत की सीटों के आरक्षण के बारे में बताया हुआ है। आर्टिकल दस में पाँच वर्ष का कार्यकाल यानी कि हम सभी जानते हैं कि हमारी पंचायतों का कार्यकाल कितना होता है, पाँच वर्ष का कार्यकाल होता है। आगे आर्टिकल ग्यारह है, उसमें मीटिंग्स यानी कि जो ग्राम पंचायत की मीटिंग होगी वो जनरल मीटिंग साल में तीन बार होना अनिवार्य है दोस्तों। लास्ट आपका आर्टिकल बारह जिसमें ग्राम सभा की शक्ति और कार्य के बारे में बताया हुआ है। अब बात करते हैं दोस्तों हरियाणा पंचायती राज अधिनियम से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को डिस्कस करते हैं, जिसमें सबसे पहला है दोस्तों मताधिकार की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कब की गई थी? तो यह इकसठवें संविधान संशोधन 1988 के तहत भारत में मताधिकार यानी कि वोट डालने की जो एज है वो 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई थी। दोस्तों संविधान संशोधन का आर्टिकल क्या है ये आप कमेंट बॉक्स में भी बता सकते हैं। नेक्स्ट है राष्ट्रीय मतदाता दिवस 2021 की थीम क्या थी? तो 2021 की थीम थी सभी मतदाता बने सशक्त, सतर्क, सुरक्षित और जागरूक। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, 25 जनवरी भारत निर्वाचन आयोग की स्थापना दिवस है, जो 25 जनवरी 1950 में भारत का निर्वाचन आयोग बना था। इस दिन को सबसे पहली बार 2011 में मनाया गया था, यानी भारत निर्वाचन आयोग दिवस कब मनाया गया था? सबसे पहली बार 2011 में 25 जनवरी को। नेक्स्ट है दोस्तों, भारत के प्रथम चीफ इलेक्शन कमिश्नर कौन थे? तो यहाँ पर टाइपिंग एरर है, तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर सबसे पहले भारत के कौन थे? सुकुमार सेन। नेक्स्ट है दोस्तों, प्रमुख निर्वाचन आयुक्त यानी कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर और इलेक्शन कमिश्नर की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति करता है। दोस्तों भारत में election commission multi member body है, जिसमें एक चीफ इलेक्शन कमिश्नर होता है और दो अन्य इलेक्शन कमिश्नर होते हैं, जिनकी नियुक्ति दोस्तों राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। आगे है दोस्तों, स्थानीय सांसद और विधायक किसके पदेन सदस्य होते हैं? तो वह जिला परिषद के पदेन सदस्य होते हैं। नेक्स्ट है, ग्राम पंचायत का निर्वाचन करना राज्य सरकार पर निर्भर है। आपने याद रखना है कि ग्राम पंचायतों का निर्वाचन करना किस पर निर्भर है, वो पूरी तरह से राज्य सरकार पर ही निर्भर है। नेक्स्ट है, ब्लॉक लेवल पर पंचायत समिति एक प्रशासनिक प्राधिकरण होती है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, नेक्स्ट है, पंचायती राज की आधारशिला ग्राम सभा होती है।
आगे है, पंचायती राज प्रदान करता है, क्या प्रदान करता है? स्थानीय स्तर पर लोकतांत्रिक प्रशासन प्रदान करता है। आगे है दोस्तों, विकेंद्रीकरण की प्रणाली की सिफारिश किसने की थी? तो विकेंद्रीकरण की प्रणाली की सिफारिश बलवंत राय मेहता समिति द्वारा की गई थी। नेक्स्ट है दोस्तों, वर्तमान में महिलाओं के लिए कितने परसेंट आरक्षण है पंचायतों में? तो वर्तमान में महिलाओं के लिए पंचायतों में पचास परसेंट आरक्षण है दोस्तों। नेक्स्ट है, पंचायती राज संस्थान के अधिकतम आय के स्रोत क्या होते हैं? तो इसके अधिकतम आय के स्रोत क्या होते हैं दोस्तों? सरकारी अनुदान होते हैं। नेक्स्ट है, पंचायत अधिकारी कौन होता है? तो पंचायत अधिकारी दोस्तों डीडीपीओ होता है, यानी कि district development and panchayat officer होता है। नेक्स्ट है, जिला परिषद कौन शपथ दिलाता है, यानी जिला परिषद को कौन शपथ दिलाता है? तो डीसी या डीएम जिला परिषद को शपथ दिलाता है दोस्तों। नेक्स्ट है, खंड स्तर पर यानी ब्लॉक लेवल पर पंचायत अधिकारी कौन होता है? तो ब्लॉक लेवल पर पंचायत अधिकारी बीडीपीओ यानी कि block development and panchayat officer होता है। नेक्स्ट है, हरियाणा का पहला ग्राम सचिवालय कौन सा है? तो हैबतपुर जींद हरियाणा का पहला ग्राम सचिवालय है दोस्तों। नेक्स्ट है दोस्तों, एक बुक के बारे में बताया हुआ है जिस बुक का नाम है पंचायत क्यों और कैसे। इस बुक के लेखक कौन थे? बनारसी दास गुप्ता इस बुक के लेखक थे दोस्तों। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, पंचायती राज चुनाव में शैक्षणिक योग्यता लागू करने वाला पहला राज्य कौन सा था? तो राजस्थान 2014 में पहला राज्य बना जिसने अपने पंचायती राज के चुनाव में शैक्षणिक योग्यता यानी एजुकेशन को इम्पोर्टेंस दी। वहीं पर हरियाणा दूसरा राज्य बना जिसने पुरुषों में दसवीं और महिलाओं में आठवीं कक्षा को पंचायतों का इलेक्शन करने के लिए अनिवार्य कर दिया गया, यानी कि अगर कोई पुरुष दसवीं पास से कम होगा तो वह पंचायत के इलेक्शन में खड़ा नहीं हो सकता। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, आर्टिकल 280 राज्य का वित्त आयोग पंचायत के अनुदान के लिए राज्य सरकार को सिफारिश करेगा। आगे है दोस्तों, भाग नौ ए में नगर पालिका के बारे में प्रावधान दिए हुए हैं। आगे बढ़ते हैं, संविधान के भाग चार में ग्राम पंचायतों की स्थापना की बात की गई है। नेक्स्ट है, हरियाणा में पंचायती राज दोस्तों जैसे कि 22 अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे में लागू हुआ था, तो वह कौन से जो हमारे मुख्यमंत्री थे उनके टाइम पर लागू हुआ था? तो वह चौधरी भजन लाल के समय में लागू हुआ था दोस्तों। नेक्स्ट है दोस्तों, पंचायती राज संस्थाओं में सबसे निम्न स्तर पर क्या होता है? तो ग्राम सभा और पंचायत सबसे निम्न स्तर है। वहीं पर सबसे टॉप लेवल पर क्या होता है? जिला परिषद। दोस्तों जैसे हम पहले डिस्कस कर चुके हैं कि सबसे जो हमारी ग्राम पंचायतें हैं वो तीन स्तर पर होती हैं, जैसे कि सबसे नीचे ग्राम स्तर पर ग्राम सभा और ब्लॉक लेवल पर ब्लॉक समिति या जिला समिति और डिस्ट्रिक्ट लेवल पर जिला परिषद जो सबसे टॉप में है दोस्तों। नेक्स्ट है दोस्तों, हरियाणा में कुल पंचायत समितियां कितनी हैं? तो 126 हैं। घूंघट के विरुद्ध अभियान चलाने वाली पहली पंचायत कौन सी है? तो चौशाला कैथल घूंघट के विरुद्ध अभियान चलाने वाली पहली पंचायत है दोस्तों। नेक्स्ट है, हरियाणा की प्रथम स्वच्छ ग्राम पंचायत कौन सी है? सुल्तानपुर सिरसा।
नेक्स्ट है, सभी पंचायतें ऑनलाइन करने वाला पहला ब्लॉक कौन सा है? तो रानिया ब्लॉक सिरसा का सभी पंचायतों को ऑनलाइन करने वाला पहला ब्लॉक है दोस्तों। हरियाणा पंचायत भवन कहाँ पर है? तो चंडीगढ़ के सेक्टर 28 में हमारा हरियाणा पंचायत भवन है। नेक्स्ट है, उप सरपंच का पद कब खत्म कर दिया गया? तो उप सरपंच का पद 14 अगस्त उन्नीस सौ छियानवे में बंसीलाल के टाइम पर ख़त्म कर दिया गया था। तो दोस्तों इसी के साथ हमारा हरियाणा पंचायती राज अधिनियम समाप्त होता है। I hope आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा दोस्तों, ताकि इसी की तरह हमारी और वीडियो आपको मिलती रहे। तब तक के लिए दोस्तों पढ़ते रहें और आगे बढ़ते रहें। Thank you so much.